कारिरत देखा है पर क्या कभी किसी युद्ध पोथ पर गए हैं? स्वागत है आपका काइड़ेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर आई एनस कॉलकाता पर भारतिय नौसेना का सबसे घातक और अग्रिम समुद्रियो था लंबाई 164 मीटर और वजन 7400 टन अपनी श्रिंखला का ये पहला युद्ध पोथ मजगाउं डॉक्स में निर्मित हुआ ये आत्म निर्भर भारत का एक शीर्ष उदारन है कॉलकाता का प्रवर्ति करण अगस्त 2014 में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिती में हुआ तो चलिए सफर शुरू करें जहाज पर पोथ के ड्यूटी वाच हमारा स्वागत कर रहे है ये युद्ध पोथ का हेलिकॉप्टर डेक है आपने ये आवाज सुनी ये उद्ध गोशना है रोज सुबह आठ बजे होने वाली कलर्स सेर्मानी की नौसेना के ध्वज वाइट एंसाइन को जहाज के पिछले हिस्से में जिसको स्टर्न कहते हैं और राश्ट्रिया ध्वज को जहाज में सबसे आगे जिसको फॉक्सल कहते हैं फेहराया जाता है आएए अब हम फॉक्सल से आगे बढ़कर इस बोट की विध्वन्स कारीक शमता को देखते हैं भारत हेवी एलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड द्वारा निर्मित इस SRGM से समुद्री जहाज, हवाई जहाज या फिर समुद्री सीमा पर हमला किया जा सकता है आएए आगे बढ़कर चड़ें मिसाइल टेक पर यहां स्थापित हैं ध्वनी की कती से भी तेज घातक स्वदेशी ब्रहमोस मिसाइल्स और उसके साथ स्थित है वराक एट पोट से हवा में मारने वाली सर्फेस टू एय मिसाइल्स और इनके पीछे हैं स्वदेश निर्मित रॉकेट लॉंचर्स जो की धुरित रफ्तार से तुश्मन की पंडुब्बी पर आक्रमन करते हैं अब आप देखिए एक गार्पून बल रेडार जिससे जहाजों की जानकारी मिल जाती है हमारे पास नैविगेशन रेडार्स भी हैं और सबसे उपर है MF स्टार जो एक साथ सैंक्लो हवाई टागेट्स ट्रैक कर सकता है इस बोट की विस्तारित मारक शमता में शामिल है चार एंटी सम्मरीन टोर्पीडोस चार एके 630 गंस दुश्मन की मिसाइल को मार गिराने में इस्तिमाल होती है और अब हम वापिस पहुँच गए जहाज के पिछले हिस्से में यहाँ दो हेलिकॉप्टर हैंगर्स हैं जिन में सी किंग या चेतक हेलिकॉप्टर्स की विवस्ता है INS कोलकाता में करीब 400 नौसैनिक हैं और उनके पोशन एवं सेहत का खयाल रखने के लिए पून तरह से सुसजित कैली यानि किचन और डाइनिंग हॉल्स हैं जहां सब लोग एक साथ खाना खाते हैं कोलकाता का ओपरेशन थियेटर नौसैनिकों के अलावा पचाव एवं रहत गतिविधियों में रेस्क्यू किये गए लोगों के लिए भी काम में आता है जरूरत पढ़ने पर बीच समुद्र में भी सैटलाइट लिंक के सरीए स्पेशलिस्ट उपिनियन लेने की सुविधा है जहाज में जगे जगे पर प्रदर्शित हैं स्मृति चिन्ध जो याद दिलाते हैं कौलकाता के अजेय भाव, इतिहास, गौशल और महान धरोहर की और अब अंत में हमा पहुँचे हैं इस पोध के कमांड सेंटर इसके ब्रिजबर, जहां से इस विशाल युद्ध पोध की सारी गतिविधियों का संचालन होता है ब्रिजबर हर वक्त 2400 घंटे कार्मिक सैनिक तैनात रहते हैं नौ सेना एको तीर्ण सेवा है और ये आपको मौका देती है कि आप अपनी आजिविका का रास्ता स्वयम चुने और अपना लक्ष्य खुद मिर्धारिद करें हमें बहुत खुशी होती अगर आपका साथ कुछ देर और मिलता पर वक्त की बुकार है दायत्व निभाने का समय है कॉलकाता शीगर ही बंदरगाह छोड़ देगा अगर आपका अनुभव अच्छा रहा तो औरों को भी जरूर बताईए और हमारे साथ शामिल होने के लिए प्रोटसाहित कीजिए आपका सेफ निवड़ देख जिए ऑपका जेखते हैं झाल को भी जगर देख बंदरगाह जिए बंदरगाह भी आपका अनुटंदर चाराहँ है झाल क पका उन्दर्टसाह निए ज़ाग्जर्बर में झाल को देखते हैं